इस इस डी के स्पेशल एजूकेशन चैनल जैसे कि आपको पता है हम 2013 का जो डी एससबी ने स्पेशल एजूकेशन का पेपर लिया था उस पेपर को डिसकस कर रहे हैं पिछली वीडियो में हमने जन्रल अवेरनेस के 20 कोसन डिसकस किये थे इस वीडियो में हम हिंदी का कोसन डिसकस करेंगे जो हिंदी के 20 कोसन पूछे गएते ूसमें हमने जन्रल एवेरनेस के 20 कोसन डिसकस किये हैं आईए देखते हैं हिंदी का पेपर, DSSB ने जो इस्पेशल एजुकेशन से रिलेटिट टू थाउजन थाटीन में एक्जाम लिया था, कोशन नमबर 61, निमलिखित वाक्यों में रेखांकित पदों के पद परीचे के लिए दिये गई विकल्पों में से सही विकल्प चुन कर लिखिये, 61 से 64 तक जो कोशन्स हैं, उसमें हर संटेंस में किसी वर्ड पर अंडरलाइन की हुई है, उस वर्ड को आपको बताना है, उस वर्ड का जो रिलेशन है, नीचे दिये गई चार ओप्शन में से कौन सा है, 61 मैं अवश्य पहुचूंगा, इसमें आप देख सकते हैं, अवश्य के नीचे अंडरलाइन की हुई है, इसमें आपको बताना है जो अवश्य वर्ड है, वो इन चार ओप्शन में से क्या है, 62 मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, इसमें आपको बताना है इस सेंटेंस में पुस्तक क्या है, इसका जो अवश्य वर्ड है, पुस्तक जाती वाचक संग्या है, एक वचन है, एवा मिस्त्रीलिंग है, 63 उसने उचा महल देखा, उचा के नीचे अंडरलाइन कर रखी है, इसमें इसका जो अंसर है, वो अप्शन नमबर फर्ष्ट है, विशेशन, गुणवाचक, पुर्लिंग और एक वचन, जो उचा वर्ड है, इसमें ये विशेशन भी है, गुणवाचक भी है, और एक वचन, 65, जिस वाके में एक सरल वाके के अलावा अन्य अपुवाके आश्रित होकर आएं, उसे क्या कहते हैं, फ्रेंट्स जो इसका उप्शन नमबर थर्ड है, वो इसका अंसर सही है, मिशरीत या मिशर वाके कहते हैं, कोशन नमबर 66 से 70 तक फ्रेंट्स अंसीन पै पैसिज है हिंदी का अगर आपने पैसिज अच्छे से पढ़ाया तो इन कोसंस के आंसर आप एजी ली दे सकते हैं 66 किस देश में चोकलेट अधी खाई जाती है इसका आंसर थर्ड है सहिंक तुराज्य अमेरिका 67 चोकलेट में सक्कर मिलाने की सुरुवात किस देश ने की इसका अंसर है सेकंड इस्पेन 68 किस देश को चोकलेट का थी खासवात पसंद नहीं आया इसका अंसर है ओप्शन नमबर सेकंड इस्पेन मैक्सिको के लोगों की पसंदीदा सुगंद क्या थी इसका अंसर है ओप्शन नमबर फर्स्ट वैनिला 70 निमलिखित में से कौन सी चीज बच्चों को सबसे अधिक प्रिये है इसका अंसर है ओप्शन नमबर सेकेंड चोकलेट 71 से 72 फिलिंदा ब्लैंक्स हैं आप देख सकते हैं सबसे उप्यूक्त विकल्प चुनकर निमलिखित वाक्यों को पूरा कीजिए 71 डैस मैं बुंबई जा रहा हूँ इसका अंसर है ओप्शन नमबर सेकेंड मेरे मित्र के विभा में सामील होने मैं बुंबई जा रहा हूँ 73 बच्चों को हमेशा बताया जाता है कि बरामदे डैस ना दोड़े इसका ओप्शन नमबर थर्ड आंसर है 74 बस ने उस महिला को गिरा दिया डैस रोजी रोटी कमाने के लिए बहुत परिश्रम करती है इसका अंसर है ओप्शन नमबर फोर जो रोजी रोटी कमाने के लिए बहुत परिश्रम करती है 76-77 में आपको संटेंसिस को सिक्वेंस में अरेंज करना है नीचे चार वाक्य दिये गए हैं जिने क्रम 1,2,3,4 दिया गया है उन वाक्यों में एक अनुच्छे बनाने के लिए सही करम चुनिये 76-फर्ष्ट इसका स्वाथ अच्छा होता है पर यह स्वास्त के लिए अच्छा नहीं है सेकिंड इसकूलों की कैंटीनों में इसर परतीबंद है 3. Fast food खाना स्वास्त के लिए अच्छा नहीं है 4. बच्चों को इसे नहीं खाना चाहिए इसका अंसर option number 4 है 77. First, वह बड़ी दुकान थी 2. मैं कुछ खाने की चीज़े खरीदना चाहता था 3. मैंने चीज़े खरीदने में 500 रुपे खर्च किये 4. मैं एक परचुन की दुकान पर गया इसका अंसर है option number 4 78 से 80 तक इस पूरे sentence में आपको गलत वर्ड पहचानना है 78. कुत्ता बिल्ली से भगा रहा है इसमें जो गलत है वो second option है भगा 79. चोकलेट आइसक्रीम बच्चे में बहुत पसंद है 80. तुमने तुम्हारा पैंसिल कहां रखी है इसका जो option number second है वो गलत है तुम्हारा की जगे तुम्हारी होना चाहिए क्योंकि जो पैंसिल है वो ये किस त्री लिंक है फ्रेंड्स थैंक्स फोर वोचिंग दिस वीडियो कीप सपोर्ट दिस चैनल